नमस्कार, मैं Er.abhishek Raj। तो चलिए आज हम बात करेंगे Cochin shipyard limited के बारे में, जहां पे ITI के लिए परमानेंट जॉब की वैकेंसी आई हुई है। इसके बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे। इस वैकेंसी में खासियत ये है कि जो अप्रेंटिसशिप होता है उसको एज एक्सपीरियंस में रखा जाएगा। ऐसा इसमें लिखा गया है कि जो अप्रेंटिसशिप किए हैं यहाँ से, उनका जो सर्टिफिकेट होगा उनको एक्सपीरियंस में माना जाएगा। तो जो यहाँ पे वैकेंसी आई हुई है परमानेंट, वो एक्सपीरियंस वालों के लिए है, जिसके पास कुछ एक्सपीरियंस है उसी वही इसमें अप्लाई कर सकता है। तो डिटेल्स में हम बात करेंगे। इससे पहले आपको बता दें कि अगर आप मेरे फेसबुक ग्रुप नहीं ज्वाइन किए हैं तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस फेसबुक ग्रुप में छियासठ हज़ार मेंबर हो गए जो कि आपस में डिस्कस करते हैं बहुत सारे जॉब्स को लेकर, बहुत सारे करियर ऑप्शंस को लेकर। बहुत सारे प्राइवेट कंपनी आती है प्लेसमेंट के लिए, उसका भी आपको जानकारी मिल जाएगा। इसके अलावा आप जॉब सर्च कर रहे हैं, किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको वहाँ पे हेल्प मिल सकता है। बहुत सारे स्टडी मटेरियल और नोट्स आप बच्चों से ले सकते हैं, बहुत सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिएगा, जहां से आप डायरेक्टली मेरा फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ITI के किसी भी जॉब की तैयारी करना चाहते हैं, ITI किए हैं, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं, तो आप Easyway कोचिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। नया बैच स्टार्ट है, स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है इस पर कॉल करके आप पता कर सकते हैं। तो चलिए इस वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, Cochin shipyard limited के बारे में, जो कि एक मिनी रत्ना कंपनी है और ये भारत सरकार की कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। तो चलिए इस वैकेंसी के में आने के लिए सबसे पहले गूगल में आपको Cochin shipyard dot com ये डालेंगे तो ये पेज खुलेगा। इस पेज पर आने के बाद आपको यहाँ पे देखिए एक करियर का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ये इस पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा। इस पेज पर आएंगे तो आपको यहाँ पे देखिए दे रहा है अपॉर्चुनिटी, और इसके बाद नीचे आएंगे तो परमानेंट ई रिक्रूटमेंट परमानेंट पोस्ट यहाँ लिखा हुआ है। इस पर आएंगे नीचे तो आपको सबसे जो ऊपर वाला वैकेंसी है यही है आपका वैकेंसी जो अभी रिलीज किया गया है, इसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और इसका सिलेबस यहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो जैसे इस पर क्लिक करेंगे और ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ से Registration करने के लिए, इसमें अप्लाई करने के लिए यहाँ से Registration करना होगा आपको। Registration करने के बाद आगे जो प्रोसेस है वो सारा चीज़ करेंगे तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए इसके नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड करते हैं और नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के बाद डिटेल्स में हम बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें दी गई है और आपके लिए क्या वैकेंसी है या नहीं है। तो इस तरह से नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड कर चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं Cochin shipyard limited का ये नोटिफिकेशन 17 अक्टूबर 2019 को जारी किया गया था। और यहाँ पे हम बताएं कि आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस दोनों यहाँ पर मांगा गया है। ऊपर जो है ये वाला, ये डिप्लोमा के लिए, इसके नीचे आएंगे तो यहाँ पे ITI के लिए दिखाई देगा आपको। तो जैसे आप देखते हैं सब, सेवन नंबर पे, आप सेवन नंबर पे यहाँ पे देख सकते हैं welder cum fitter mechanics diesel, वहाँ जो काम है आपका मैकेनिक्स डीजल वाला काम है, लेकिन वेल्डर कम Fitter को यहाँ पे रखा जाएगा। यहाँ पे बोला है कि अगर आपने 10वीं क्लास पास किया है, ITI मतलब नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट है and all India national trade test अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मैकेनिक्स डीजल और equivalent qualification in the case of ex serviceman. इसमें बताया गया है कि अगर आपने ITI मैकेनिक्स डीजल से किया है और आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे बताया गया कि फाइव ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका इरेक्शन रिपेयर में, मेंटेनेंस में और पंप्स, जनरेटर, कंप्रेसर में, marine engines, thermal power station इत्यादि इसमें बताया गया है। तो यहाँ पे जो ITI होना चाहिए मैकेनिक्स डीजल से होना चाहिए, सीधी बात है। नेक्स्ट जो बात करेंगे Fitter कम इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, तो यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपने दसवीं पास किया और आपने ITI एनसीवीटी से किया है इलेक्ट्रॉनिक्स Trade से, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए जो पोस्ट है यहाँ पे भी पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है repair and maintenance of electronics control circuit में, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट्स में इत्यादि। नेक्स्ट है Fitter इलेक्ट्रिकल के लिए। यहाँ पे हम बात करें तो पांच पोस्ट है जहाँ पे ITI मांगा गया है आपका Electrician Trade से। अगर आपने Electrician Trade से ITI है और आपके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया तो वो भी एक्सपीरियंस में यहाँ काउंट किए जाएंगे। Looking after the operation of sub station, installation of H T L T, switch gear, transformer इत्यादि, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम बात करेंगे तीन पोस्ट है शिपयार्ड वुड के लिए। यहाँ पे आपसे मांगा गया है जो सर्टिफिकेट ITI का, और उसमें बोला है कि trade of shipwright wood carpenter, मतलब कारपेंटर से आपने ITI किया तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए भी यहाँ पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसके बाद चौथी पास के लिए भी यहाँ वैकेंसी है, दो है इस सेमी स्किल रिगर के लिए। और फायरमैन के लिए यहाँ पर दो पोस्ट है। फायरमैन के लिए आपको पता है दसवीं पास के साथ training in fire fighting from state fire force और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग इंस्टीट्यूट से अगर आपने कोई सर्टिफिकेट आपके पास है फायर कंट्रोल का तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए भी एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसके अलावा जूनियर सेफ्टी असिस्टेंट का है यहाँ पे। और इसके बाद हम बात करेंगे पे स्केल का, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पे स्केल काफ़ी ज़बरदस्त पे स्केल है। तेईस हज़ार पाँच सौ से लेकर सतहत्तर हज़ार तक यहाँ पे आपको पैसे मिलेंगे। डब्ल्यू फाइव की बात करें तो इक्कीस हज़ार तीन सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार आठ सौ चालीस रुपये आपको पेमेंट यहाँ पे दिया जाएगा। तो काफ़ी अच्छा पे स्केल है और परमानेंट जॉब है, तो कुल मिलाकर बहुत अच्छा है आप लोगों के लिए। तो एज की बात करें यहाँ पे तो आपका एज मैक्सिमम पैंतीस साल होना चाहिए और ये आपकी एज की जो काउंटिंग की जाएगी अठारह नवंबर दो हज़ार उन्नीस तक की जाएगी। एज में छूट मिलेगा according to government of India का जो रूल है उसके अनुसार। यहाँ पे मेथड ऑफ सिलेक्शन बताया गया, सिलेक्शन कैसे होगा, तो फेज वन में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप ऑनलाइन क्वेश्चन पूछे जाएंगे और फेज टू में डिस्क्रिप्टिव रहेगा, फिजिकल रहेगा या प्रैक्टिकल टेस्ट होगा, मतलब स्किल टेस्ट होगा। तो फेज वन में आपका ऑब्जेक्टिव टाइप ऑनलाइन टेस्ट रहेगा सत्तर मार्क्स का और डिस्क्रिप्टिव टाइप रिटन टेस्ट होगा तीस मार्क्स का, जो टोटल सौ नंबर का होगा। और इसके बाद A seven to A three यहाँ पे ऑब्जेक्टिव ऑनलाइन टेस्ट होगा तीस मार्क्स का, प्रैक्टिकल फिजिकल टेस्ट होगा रिलेवेंट Trade सत्तर मार्क्स का। ये ITI के लिए। सेकंड वाला है आपका तीस तीस मार्क्स का ऑनलाइन टेस्ट होगा और प्रैक्टिकल होगा जो सत्तर मार्क्स का होगा, टोटल सौ मार्क्स का होगा। यहाँ पे स्किल टेस्ट भी आपको देना होगा। और इसके बाद हम बात करते हैं पार्ट वन और पार्ट बी में। यहाँ पे बताया गया है कि क्या क्या आपसे पूछा जाएगा। तो यहाँ पे सारा जो ITI का Trade है और डिप्लोमा का है, दोनों के लिए सिलेबस दिया है। तो देखिए वेल्डर कम Fitter के लिए यहाँ पे देख सकते जनरल नॉलेज का पाँच क्वेश्चंस रहेंगे। इसके अलावा आपके यहाँ इंग्लिश और रीजनिंग नहीं रहेगा। एप्टीट्यूड के पाँच क्वेश्चंस रहेंगे और Trade से बीस क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेगा मैक्सिमम तीस नंबर। इसी तरह यहाँ पे सारे ITI के जितने भी Trade है उनका यहाँ फॉर्मेट दिया है कि आपका तीस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें बीस नंबर Trade से और पाँच नंबर मैथ्स से रहेंगे क्वेश्चंस। और यहाँ पे बताया गया है कि जो सिलेबस है, डिटेल्स में सिलेबस website पर अवेलेबल है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। रिजर्वेशन मिलेगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो रूल है उससे अकॉर्डिंग यहाँ पर रिजर्वेशन भी दिया गया है। और बाकी चीज़ें जो नोटिफिकेशन में बहुत सारा चीज़ है जिसको आपको पढ़ना होगा, समझना होगा, तो आप इसे डाउनलोड कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक देंगे जहां से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। और ये एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दो सौ रुपया एप्लीकेशन फ़ी है जो नॉन रिफंडेबल है, इसको रिफंड नहीं किया जाएगा। अप्लाई कैसे करना है आपको पता है, शुरू में ही हम आप बता, बता चुके हैं, इसकी website पर जाकर अप्लाई करना होगा, जिसका लास्ट डेट है चौबीस अक्टूबर से लेकर अठारह नवंबर तक फॉर्म भरे जाएंगे। चौबीस अक्टूबर से अठारह नवंबर के बीच में आपको फॉर्म फिलअप करना होगा। इसके बाद करेंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। इसके बाद अपना डॉक्यूमेंट्स बहुत सारा जो experience certificate, matric, ITI, photo, signature सारा चीज़ अपलोड करना होगा, वो भी आपको रेडी रखना होगा। ये सारे डिटेल्स इसमें दिया गया है। कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन और भी कोई जानकारी आपको लगता है कि लेना चाहिए और नहीं पता चल रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा आप मेल कर सकते हैं career at the rate Cochin shipyard dot com पे मेल करके उनसे पूछ सकते हैं, या कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, जहां तक होगा मैं हेल्प करने का कोशिश करूंगा। तो वीडियो कैसा लगा लाइक जरूर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना था, थैंक यू सो मच. फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।